हाँ जी बच्चों, बच्चों अब हम करेंगे एक्सरसाइज 11.1 का क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 है कि teacher distributes 5 pencils per student, can you tell how many pencils are needed given the number of student and use the use S for number of students. यहाँ पे क्या है कि स्कूल के अंदर मैडम ने एक बच्चे को 5 पेंसिल देती है। मान लो कि क्लास के अंदर मैडम गई एंड एक बच्चे को 5 पेंसिल देती है, तो हमें ये पता लगाना है कि, कि भाई टोटल में कितनी पेंसिल्स की ज़रूरत पड़ेगी। अगर हमें क्या बताया जाए कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इतने हैं, भाई हो सकता है एक क्लास में 30 बच्चे हो, दूसरी में 40 हो, किसी में 45 हो, किसी में 60 हो, किसी में 70 हो, किसी में 40, 20, कुछ भी हो सकते हैं, हर क्लास में अलग होते हैं। तो हमें क्या करना है कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स तो बता दिए जाएंगे, बट हमें क्या बताना है कि पेंसिल्स कितनी लगेगी। तो यहाँ पे देखो सिंपल सी वही चीज़ है कि आ, आ, क्या लिखेंगे। देखो यहाँ पे हमने क्या किया, <clears throat> 5 पेंसिल्स मैडम दे रही है। देखो कैसे 5 पेंसिल्स दी कितनों को मैडम ने, 1 स्टूडेंट को। ओके, अगर 2 स्टूडेंट होते तो मैडम कितनी पेंसिल देती, सीधी सी बात है, अगर 2 स्टूडेंट होते तो मैडम लाती कितनी पेंसिल, 10 पेंसिल लेके आती, सीधी सी बात। अब हमसे कहा क्या जा रहा है कि ये बताओ कितनी पेंसिल्स की ज़रूरत पड़ेगी। नंबर, हमें रूल निकालना है, <clears throat> रूल फॉर, देखो लिखा ना यहाँ पे कि tell how many pencils are needed, then rule for pencils needed लिख लेते हैं, पेंसिल नीडेड, कि हमें ये कहा जाएगा बताओ कि कितनी पेंसिल की जरूरत पड़ेगी, कि अगर कितनी हो, 10 स्टूडेंट हो, 20 हो, 50 हो, यानी कि हम क्या करेंगे यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लेट कर रहे हैं, हम मान के चल रहे हैं कि लेट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्या है हमारे पास, एस। ओके एस। देन हमसे बोला जाएगा कि एक स्टूडेंट को कितनी दे रहे हो, 5, तो हमसे पूछा जाएगा एस स्टूडेंट को कितनी दोगे, सीधी सी बात। तो क्या हो जाएगा कि एक को अगर 5 दे रहे हो तो एस स्टूडेंट को कितनी दोगे आप, इतनी 5 इंटू एस, यानी कि 5 एस। तो यहाँ पे pencil rules for pencil needed for S students लिखना, ठीक है। अगर आपके पास इतने स्टूडेंट्स, देन आपके पास क्या आएगा, 5 इंटू एस यानी 5 एस। ओके, समझ में आ गया ना, क्लियर। अब जल्दी से करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 को, देन फिर जल्दी से एक्सरसाइज खत्म करेंगे, देन मूव करेंगे अपनी अगली एक्सरसाइज 11.2 पे। ओके, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा।